नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारा YouTube channel NISHCHAY ACADEMY पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में 8 सितंबर का जितना भी महत्वपूर्ण मध्य प्रदेश का Current Affairs बन सकता है उसकी चर्चा यहां पर हम करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि इस वीडियो में मध्य प्रदेश के Current Affairs के साथ साथ मध्य प्रदेश जीके से संबंधित जो क्वेश्चंस बन सकते हैं उनको भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। सबसे पहले बता देते हैं सेशन किस प्रकार से रहेगा। तो सबसे पहले आज के मध्य प्रदेश के Current Affairs का डिस्कशन करेंगे, उसके बाद कल के Current Affairs के क्वेश्चंस का यहां पर हम रिवीजन करेंगे। उसके बाद जनवरी से जुलाई 2022 तक हमने जितना भी मध्य प्रदेश का Current Affairs पढ़ा है उसके कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आने वाले एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनते हैं। और एट लास्ट कल जो आपसे क्वेश्चन पूछा था उसकी यहाँ पर चर्चा करेंगे। साथ ही दोस्तों जिन लोगों के द्वारा राइट आंसर दिया गया उनके नाम के साथ उनका आंसर यहाँ पर देखेंगे और एक नया क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट करके बताना होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारे आज के मध्य प्रदेश के Current Affairs का सेशन रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की और सबसे पहले आज के मध्य प्रदेश के Current Affairs को यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर निकल कर आता है कि मध्य प्रदेश के किस विभाग के चैंपियन 19 योजना का शुभारंभ किया गया है। या क्वेश्चन इस प्रकार से भी आ सकता है कि चैंपियन 90 योजना जो है मध्य प्रदेश के किस विभाग की योजना है। चार ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पर आपके सामने, जनजातीय कार्य विभाग, पर्यटन विभाग, गृह विभाग या फिर शिक्षा विभाग। तो दोस्तों ऑप्शन है जनजातीय कार्य विभाग यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश का जो जनजातीय कार्य विभाग है उसकी योजना है चैंपियन 19 और इसका हाल ही में शुभारंभ आपका किया गया है। तो देख लेते हैं इस योजना से जुड़ी जानकारी और इसके कुछ प्रमुख उद्देश्य जो कि एग्जाम में पूछे जाने की संभावना जिनकी है। तो 5 सितंबर 2022 को जनजातीय कार्य आयुक्त संजय सिंह ने नवोदय शासकीय स्कूल कटारा हिल्स में चैंपियन 1990 योजना का शुभारंभ किया है। चैंपियन 90 योजना द्वारा शासकीय विद्यालयों के एससी एसटी विद्यार्थियों के लिए व्यावसायिक अप्रोच के साथ व्यवस्थित कोचिंग मुहैया कराई जा रही है। तो कहीं ना कहीं जो एसटी एससी के विद्यार्थी है, जो छात्र है, उनके लिए यह योजना आपकी यहाँ पर है। उन्हें व्यावसायिक अप्रोच के साथ व्यवस्थित कोचिंग यानी कि कहीं ना कहीं कोचिंग मुहैया कराने के लिए इस योजना को शुरू किया गया और इस योजना के तहत किन छात्रों को, किन विद्यार्थियों को आपका जो है कोचिंग मुहैया कराया जाएगा। तो एस टी एस सी के जो भी छात्र है उनको इस योजना के तहत आपकी कोचिंग मुहैया कराई जाएगी। प्रदेश के जनजातीय कार्य विभाग ने निजी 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 कोचिंग संस्थान फिटजी के साथ मिलकर चैंपियन 19 फल शुरू की है। यह संस्थान अपने सीएसआर फंड से इन विद्यार्थियों को सभी आधुनिक सुविधाओं से परिपूर्ण कोचिंग सुविधा आपका देगा। तो दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए चैंपियन 19 क्या है, तो मध्य प्रदेश का जो जनजातीय कार्य विभाग है उसकी योजना है। इसके अंतर्गत क्या होगा, कोचिंग मुहैया कराई जाएगी और किन विद्यार्थियों को, तो एसटी और एससी के जो विद्यार्थी है उनको मुहैया कराई जाएगी। तो तीन बातें, किस विभाग की योजना है, साथ ही किनके लिए योजना है और क्या इसके अंतर्गत आपका प्रावधान किया गया है। तो तीनों बातें आपको यहाँ पर मैंने स्पष्ट कर दी है। चलिए दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन आए हैं अब आपके पर्यटन विभाग, गृह विभाग और शिक्षा विभाग। तो इनसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम देख लेते हैं। तो दोस्तों बात करें कि वर्तमान में मध्य प्रदेश की जो पर्यटन मंत्री है उनका नाम क्या है, तो सुश्री उषा ठाकुर जी जो है वर्तमान में मध्य प्रदेश के पर्यटन मंत्री है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि वर्तमान में मध्य प्रदेश के गृह मंत्री कौन है, तो दोस्तों उनका नाम है आपका नरोत्तम मिश्रा। नरोत्तम मिश्रा जी वर्तमान में मध्य प्रदेश के गृह मंत्री है। दोस्तों अगला क्वेश्चन बनेगा कि वर्तमान में मध्य प्रदेश के शिक्षा मंत्री। तो दोस्तों इसमें दो बातें आपको याद रखना है। अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री कौन है, तो दोस्तों उनका नाम है आपका डॉक्टर मोहन यादव। मध्य प्रदेश के वर्तमान में उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव। और अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में मध्य प्रदेश के स्कूली शिक्षा मंत्री, स्कूली शिक्षा मंत्री कौन है, तो उनका नाम है दोस्तों आपका इंदर सिंह परमार। तो इन दोनों में कंफ्यूजन मत होना, उच्च शिक्षा मंत्री पूछे तो डॉक्टर मोहन यादव, वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि स्कूली शिक्षा मंत्री है तो उनका नाम है इंदर सिंह परमार। एक जगह और आपको यहाँ पर कंफ्यूजन करेगा कि चिकित्सा शिक्षा मंत्री कौन है वर्तमान में हमारे मध्य प्रदेश के, तो उनका नाम है दोस्तों आपका कैलाश विश्वास सारंग। कैलाश सारंग जी जो है वर्तमान में आपके यहाँ पर मध्य प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री है। तो यह तीनों नाम आपको याद रखना है, किसके पास कौन सा डिपार्टमेंट है वह भी आपको यहाँ पर अच्छे से याद रखना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के कितने शिक्षक को उत्कृष्टता के लिए राज्य स्तरीय पुरस्कार से सम्मानित किया है। चार ऑप्शन है, चौदह, बारह, तेरह या पंद्रह। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है मध्य प्रदेश के चौदह शिक्षकों को जो है राज्य स्तरीय पुरस्कार से आपका सम्मानित किया गया। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर बनता है। इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी की चर्चा हम यहाँ पर कर लेते हैं। तो पांच सितंबर दो हज़ार बाईस यानी कि शिक्षक दिवस के अवसर पर, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के अवसर पर प्रशासन अवसर पर प्रशासन अकादमी स्थित स्वर्ण जयंती ऑडिटोरियम में आयोजित समारोह में मध्य प्रदेश के चौदह शिक्षकों को राज्य स्तरीय शिक्षक पुरस्कार 2022 से आपका सम्मानित किया गया है। यह जो चौदह शिक्षकों को सम्मानित किया गया, इसमें आठ जो है आपके प्राथमिक श्रेणी के शिक्षक है और छह जो है आपके माध्यमिक श्रेणी के शिक्षक इसमें आपके शामिल है। मध्य प्रदेश के स्कूल शिक्षा और सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने चयनित शिक्षकों को उनके उत्कृष्ट कार्य के लिए शॉल, श्रीफल और प्रतीक चिन्ह देकर आपका सम्मानित किया है। तो यह इंपॉर्टेंट यहाँ पर बन जाता है। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना में चौथी बार कौन सा राज्य देश में प्रथम स्थान पर आया है? न तो पहली बार, न तो दूसरी बार, न तो तीसरी बार, लगातार चौथी बार जो है आपका कौन सा राज्य यहाँ पर यानी कि इस योजना प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के क्रियान्वयन में पहले स्थान पर आया है। दोस्तों चार ऑप्शन है आपके सामने, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात या महाराष्ट्र। तो दोस्तों राइट आंसर आपका यहाँ पर बन जाता है ऑप्शन है Madhya Pradesh is the right answer. तो मध्य प्रदेश लगातार चौथे वर्ष प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के लिए अम, अमल में वर्ष 2021-22 के लिए राष्ट्रीय स्थान पर, राष्ट्रीय स्तर पर आपका प्रथम स्थान पर यहाँ पर रहा है। तो लगातार आपका चौथी बार आया है। 2021-22 का जो आपका वित्तीय वर्ष है वहां का जो है हाल ही में आपका यहाँ पर एक आंकड़ा, एक डाटा जारी किया गया, उसके अनुसार हमारा प्रधान हमारा जो मध्य प्रदेश है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना में चौथी बार पूरे देश भर में पूरे राष्ट्रीय स्तर पर पहले स्थान पर आया है। तो यह यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। दोस्तों अब बात आती है कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना आखिरकार क्या है, इसकी शुरुआत कब हुई और इसके अंतर्गत क्या प्रावधान किए गए हैं, तो उनसे जुड़ी जानकारी यहां पर हम देख लेते हैं। चर्चा करेंगे प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना की। तो दोस्तों बात करते हैं इस योजना की कि यह क्या है। तो यह एक मातृत्व लाभ कार्यक्रम है, यानी कि जो महिलाएं होती है, जो मातृत्व होती है, उनको जो है या आपकी इस योजना के तहत वह जो है उनको लाभ दिया जाता है। इसे 1 जनवरी 2017 से देश के सभी जिलों में लागू किया गया था। यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है जिसका क्रियान्वयन महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा किया जा रहा है। तो क्या है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना? मातृत्व लाभ कार्यक्रम है, यानी कि जिस महिला के द्वारा बच्चों को जन्म दिया जाता है, जन्म से पहले, जन्म देने के बाद, यानी कि गर्भधारण के समय और आपके बच्चों के जन्म के बाद, इसके तहत, इस योजना के तहत उस महिला को जो है आपका मातृत्व लाभ जो है इस योजना के तहत प्रदान किया जाता है। तो नाम है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। शुरुआत होती है 1 जनवरी 2017 से। केंद्र प्रायोजित योजना यानी कि केंद्र सरकार के द्वारा इसका क्रियान्वयन किया जाता है और केंद्र सरकार के किस मंत्रालय के द्वारा इसका जो है आपकी देखभाल की जाती है, क्रियान्वयन किया जाता है, तो वह है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। इसके तहत पोषण संबंधी जरूरतों को पूरा करने और मजदूरी के नुकसान की आंशिक भरपाई हेतु गर्भवती महिलाओं के बैंक खाते में सीधे धन का भुगतान आपका जो है इस योजना के माध्यम से आपका किया जाता है। पांच हजार रुपए का मातृत्व लाभ जो है इस योजना के तहत जो महिलाएं होती है उनको दिया जाता है, यानी कि डीबीटी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर जो है उनका यहाँ पर कर दिया जाता है। जो भी उनको बेनिफिट मिलता है, जो भी लाभ मिलता है, डायरेक्ट उनके बैंक अकाउंट में आपका जाता है। तो दोस्तों यह भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाती है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले के कौशल झा ने junior weight lifting world cup में कौन सा पदक जीता है? चार ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पर आपके सामने निकल कर आते हैं, स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों राइट आंसर बनता है ऑप्शन है, इनके द्वारा यहाँ पर स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल जो है जीता गया है। तो देख लेते हैं इनसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर के छोटे से गांव के पलायछा के कौशल ने junior weight lifting world cup में गोल्ड मेडल जीतकर भारतीय तिरंगा आपका फहराया है। और यह world junior power weight lifting championship आपके कहां पर आयोजित हुई थी? तो टर्की में इसका आयोजन आपका किया गया था। साथ ही इसमें जो है इन्होंने तीन सौ पिचासी पौंड वजन उठाकर गोल्ड मेडल हासिल यहां पर किया है। तो यह इंपॉर्टेंट बनता है, कौन सा मेडल जीता है, स्वर्ण पदक किस जिले से बिलोंग करते हैं, तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर से या आपके बिलोंग करते हैं। दोस्तों बात आई है ग्वालियर की, तो इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आप यहां पर याद रख सकते हैं। बात करें कि ग्वालियर में ग्वालियर का किला स्थित है, निर्माण किसने कराया था? राजा सूरजसेन के द्वारा इसका निर्माण आपका करवाया जाता है। देश का पहला दिव्यांगों के लिए जो दिव्यांग स्टेडियम है दिव्यांगजनों के लिए कहां प्रस्तावित है? मध्य प्रदेश के ग्वालियर में ही आपका यहां पर प्रस्तावित है। एशिया का पहला एशिया का पहला जो शारीरिक विश्वविद्यालय है वह आपका कौन सा है? तो रानी लक्ष्मीबाई फिजिकल एजुकेशन जो विश्वविद्यालय है मध्य प्रदेश का, साथ ही देश का और एशिया का पहला शारीरिक विश्वविद्यालय है जो कि आपका कहां पर है? तो दोस्तों वह आपका मध्य प्रदेश के ग्वालियर में स्थित है। तो इसको आपको यहां पर अच्छे से याद रखना है। साथ ही अगर आपसे पूछा जाए कि राजमाता विजय राजे जो सैन्य हवाई अड्डा है कहां पर स्थित है, तो दोस्तों आपका ग्वालियर में स्थित है। तो ये ग्वालियर से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहां पर आपको याद रखनी होगी। चलिए दोस्तों कल के करंट अफेयर्स का एक बार रिवीजन कर लेते हैं। क्वेश्चन था कि नशा मुक्त भारत अभियान में मध्य प्रदेश के कितने जिलों को शामिल किया गया, तो राइट आंसर आपका बनता है दोस्तों मध्य प्रदेश के चार जिलों को जो है इसके अंतर्गत आपका यहाँ पर शामिल किया गया है। अब दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि चार जिले कौन कौन से हैं, तो उनके नाम आपको यहाँ पर अच्छे से याद रखना है। आपका देवास है, धार है, राजगढ़ है और मुरैना है। तो डी डी आर एम ऐसे भी आप यहाँ पर याद रख सकते हैं। डी डी आर एम यानी कि धार, देवास, राजगढ़ और आपका मुरैना, इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं। या चार जिलों के नाम अगर आप ओरली याद रख सकते हैं तो वो और ज़्यादा यहाँ पर आपके लिए बेहतर होगा। पहले से मध्य प्रदेश के पंद्रह जिले इसके शामिल थे, इसके अंतर्गत चार जिले और आपके यहाँ पर शामिल हो गए। इस अभियान की शुरुआत पंद्रह अगस्त 2020 से आपकी की गई थी, जिसमें मध्य प्रदेश सॉरी भारत के दो चौहत्तर जिले आपके शामिल किए गए थे, जिसमें मध्य प्रदेश के पंद्रह जिले भी यहाँ पर शामिल थे। और हाल ही में सौ और जिलों को इसके अंतर्गत आपका शामिल किया गया है, जिसमें से कि मध्य प्रदेश के चार जिले आपके शामिल है। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश का पहला पर्यटन थाना कहाँ खुलेगा? तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है यह जो है उज्जैन में खुलेगा। तो उज्जैन यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। दोस्तों उज्जैन की बात करें किस नदी के तट पर स्थित है, तो शिप्रा नदी के तट पर जो है आपका स्थित है। मंगलनाथ का जो मंदिर है वह भी आपको कहां पर देखने को मिलेगा? तो उज्जैन में ही आपको देखने को मिलेगा। जंतर मंतर जो है आपका कहां पर देखने को मिलेगा? तो मध्य प्रदेश के उज्जैन में देखने को मिलेगा। हर बारह वर्षों में यहाँ पर आपको कुंभ का मेला जो है यहाँ पर लगता है। साथ ही दोस्तों अगर आपसे यहाँ पर पूछा जाए कि भैरवगढ़ प्रिंट जिन्हें कि जीआई टैग भी आपका मिल चुका है मध्य प्रदेश के किस जिले से संबंधित है, तो मध्य प्रदेश के उज्जैन जिले से वह आपके यहाँ पर बिलोंग करते हैं। तो यह उज्जैन जुड़े से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। साथ ही एक जो ऐतिहासिक स्थल है, हमेशा पूछा जाता है कि जो कायथा है वह आपका कहाँ पर स्थित है, तो मध्य प्रदेश के उज्जैन जिले में स्थित है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं, वह है कि मध्य प्रदेश पुलिस के कितने अफसरों को भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ फिक्की ने स्मार्ट पुलिसिंग 2021 अवार्ड प्रदान किए हैं। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है मध्य प्रदेश के तीन जो पुलिसकर्मी है उनको यह अवार्ड आपका फिक्की के द्वारा प्रदान किया। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय या जिम इंस्ट्रक्टर का पाठ्यक्रम शुरू हुआ है, तो वह आपका दोस्तों बना है रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय। कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश के जबलपुर में जो है यह आपका स्थित है। चलिए दोस्तों अगला अब जो है प्रीवियस मंथ के कुछ Current Affairs के क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन है कि स्मार्ट सिटी मानकों को पूरा करने में भोपाल स्मार्ट सिटी कौन से स्थान पर है? तो राइट आंसर आपका बनता है भोपाल स्मार्ट सिटी। जो स्मार्ट सिटी के जो मानक है, जो स्टैंडर्ड आपके यहाँ पर तय किए गए हैं, उनको पूरा करने के मामले में हमारा भोपाल जो है आपका पहले स्थान पर है। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश में कुल कितने स्मार्ट सिटी है, तो उनकी संख्या दोस्तों आपकी सात है। अब आप अब अगर आपसे यहाँ पर पूछा जाए कि कौन कौन सी है, तो चार तो आपके यहाँ पर महत्वपूर्ण शहर जो है आपको यहाँ पर याद कर, याद होंगे। कौन कौन से है? तो दोस्तों आपका जबलपुर है, उसके बाद भोपाल है, इंदौर है और आपका यहाँ पर ग्वालियर। ये चार शहर तो आपके मेन शहर है जो कि आपको याद रखना है, ग्वालियर, जबलपुर, भोपाल और इंदौर। तीन और शहर आपके कौन कौन से याद रखने होंगे आपको, उज्जैन, सतना और सागर। उज्जैन, सतना और सागर। तो ये मध्य प्रदेश के सात ऐसे शहर है जो कि स्मार्ट सिटी के, के जो प्रोजेक्ट है उसके अंतर्गत ये आपके शामिल किए गए हैं। तो चार मेन शहर तो आपको याद होते हैं, जबलपुर, भोपाल, इंदौर, ग्वालियर। तीन ही आपको याद करने हैं, उज्जैन, सागर और सतना। तो ये सात हमारे मध्य प्रदेश के वह शहर है जो कि स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के अंतर्गत आपके शामिल है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि देश की पहली सेंचुरी कौन सी है जिसके पास टाइगर रिजर्व जैसी सफारी ट्रैक है? चार ऑप्शन है, राला मंडल, नौरादेही, रातापानी या फिर सरदारपुर अभ्यारण्य। तो दोस्तों ऑप्शन सी रातापानी सेंचुरी, रातापानी वन्य जीव अभ्यारण्य यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। दोस्तों कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में जो है यह आपका स्थित है। इससे जुड़ा एक फैक्ट आपको यहाँ पर याद रखना है कि अपना लोगो अपना लोगो जारी करने वाले मध्य प्रदेश की पहली सेंचुरी आपकी कौन सी है? तो दोस्तों रातापानी सेंचुरी है। कहां पर है? तो मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि F double S A I यानी कि फूड सेफ्टी इंडेक्स में मध्य प्रदेश के भोजन को कौन सा स्थान मिला है? चार ऑप्शन है, तीसरा, पहला, पांचवा या सातवां। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है इसमें मध्य प्रदेश को आपका पांचवा स्थान मिला है। ऑप्शन सी यहां पर हमारा राइट आंसर बन जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि देश का पहला kids friendly Covid vaccination centre कहां बनाया गया? चार ऑप्शन है छिंदवाड़ा, रायसेन, जबलपुर या ग्वालियर। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन सी जबलपुर में देश का पहला kids friendly Covid vaccination centre जो है आपका यहां पर बनाया गया है। तो यह भी आपको यहाँ पर याद अच्छा अच्छे से याद रखना है क्योंकि किड्स यानी कि बच्चों से संबंधित जो वैक्सीनेशन सेंटर है आपका यहाँ पर बनाया गया था जो कि मध्य प्रदेश का पहला था। दोस्तों जबलपुर की बात आई है तो इसको मध्य प्रदेश के संस्कार धानी भी जो है आपका कहा जाता है। संगमरमर के नगरी के नाम से इसको जाना जाता है। भेड़ा घाट आपका जो है यहीं पर स्थित है और भेड़ा घाट में ही जो है आपको धुआंधार जलप्रपात देखने को मिलेगा। भेड़ा घाट में एक स्थित है आपका लमेटा घाट, जिसे कि यूनेस्को की संभावित धरोहर के, के सूची में आपका शामिल किया गया है। तो यह कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर आप याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरण वैज्ञानिक डॉक्टर योगेंद्र कुमार सक्सेना ने देश का पहला प्लास्टिक फ्री सैनिटरी नैपकिन बनाया है। इनका संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से है? चार ऑप्शन है इंदौर, भोपाल, जबलपुर या रीवा। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन सी मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले से यह आपके बिलोंग यहाँ पर करते हैं। तो ऑप्शन सी राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन है कि गर्भवती महिलाओं को कोविड नाइन्टीन का टीका लगाने में मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? चार ऑप्शन है, प्रथम स्थान, तृतीय स्थान, द्वितीय स्थान या चतुर्थ स्थान। तो राइट आंसर आपका बनता है हमारा मध्य प्रदेश जो गर्भवती महिलाएं होती है उनको कोविड नाइन्टीन का टीका लगाने के मामले में पूरे देश भर में आपका प्रथम स्थान रखता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि मध्य प्रदेश के किस खिलाड़ी को rising star of the year चुना गया? चार ऑप्शन है विवेक सागर, मुस्कान किरार, अमन बिष्ट या ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर। तो दोस्तों राइट आंसर निकल कर आता है ऑप्शन है विवेक सागर। मध्य प्रदेश के वह खिलाड़ी है जिन्हें कि rising star of the year आपका यहां पर चुना गया। ऑप्शन है विवेक सागर, यहां पर राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले से आपके बिलोंग यहां पर करते हैं। होशंगाबाद का नाम बदलकर दोस्तों आपका नर्मदा पुरम कर दिया गया और कब किया गया तो फरवरी दो में इसका नाम बदलकर आपका होशंगाबाद से नर्मदापुरम यहाँ पर हुआ है। दोस्तों ध्यान रखना, जो जिला था उसका नाम बदलकर अभी आपका नर्मदापुरम किया गया है, लेकिन जो होशंगाबाद संभाग था उसका नाम तो आपका 2008 में ही बदलकर नर-, होशंगाबाद से नर्मदापुरम आपका किया जा चुका है। तो दोनों में कंफ्यूजन मत होना, जिले का नाम 2022 में चेंज हुआ है और जो आपका संभाग था उसका नाम तो आपका 2008 में ही चेंज कर चुके हैं। चलिए दोस्तों, अब जो है कल के कल जो आपसे क्वेश्चन पूछे गए थे उनको यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों क्वेश्चन था कि मध्य प्रदेश में राष्ट्रपति शासन सर्वप्रथम कब लगाया गया था। चार ऑप्शन था उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ सतहत्तर या 1980। तो दोस्तों ऑप्शन सी 1977 यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश में पहला राष्ट्रपति शासन 1977 में लगा। श्यामा शरण शुक्ल दूसरे राष्ट्रपति शासन पहली बार 1997 में लगा। उस समय मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? श्यामाचरण शुक्ल थे। नीतू सिंह बाथम ने यहाँ पर राइट आंसर दिया है। दूसरा राष्ट्रपति शासन 1980 में, तब सुंदरलाल पटवा आपके मध्य प्रदेश के मुख्य, मुख्यमंत्री थे। तीसरा राष्ट्रपति शासन 1992 थ्री में लगा और फिर जो आपके सीएम कौन थे? तो सुंदरलाल पटवा यहाँ पर थे। मध्य प्रदेश के पहले कार्यवाहक सीएम भागवत मंडलोई थे। मध्य प्रदेश की पहली महिला सीएम एम कर्नाटक ईदगाह पर झंडा फहराने पर इस्तीफा दिया था उमा भारती ने। इनका जन्म टीकमगढ़ में हुआ था। भोपाल गैस त्रासदी आपकी उन्नीस सौ चौरासी में आ, किसके समय हुई थी कि तो फूलन देवी भोपाल गैस त्रासदी 1984 में हुई थी और इसी समय जो है आपका फूलन देवी ने आत्मसमर्पण भी किया था। सीएम कौन थे? तो अर्जुन सिंह यहाँ पर थे। सबसे कम समय एवं सबसे, सबसे कम सीएम एवं सबसे सीएम क्रमशः अर्जुन सिंह एवं मतलब सबसे कम समय के लिए अर्जुन सिंह थे और सबसे ज़्यादा समय के लिए सीएम आपके शिवराज सिंह जी थे। पहले क्या गैर कांग्रेसी कौन थे? तो कैलाश चंद्र जोशी जी थे। यहाँ पर आपके पहला चुनाव, पहले चुनाव निर्वाचित सीएम कैलाशनाथ कार थे। मध्य प्रदेश के पहले आदिवासी सीएम राजा नरेश चंद्र थे। मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश से जब छत्तीसगढ़ का विभाजन हुआ तब सीएम कौन थे? तो आपके दिग्विजय सिंह यहाँ पर थे। तो यह हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है। राज राजपूत इनके द्वारा बहुत बढ़िया यहाँ पर आंसर दिया गया। प्रगति दीक्षित इन्होंने भी अच्छा बहुत बढ़िया आंसर यहाँ पर दिया। तीन बार राष्ट्रपति शासन लगा है। पहली बार 29 अप्रैल 1977 से 25 जून 1977 तक रहा था। दूसरी बार लगा था 18 फरवरी 1980 से 8 जून 1980 तक। तीसरी बार लगा था 15 दिसंबर से 15 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से लगाकर 7 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे तक। तो इसका उत्तर है आपका नाइनटीन डबल सेवन। साथ ही कुछ के द्वारा यहाँ पर बहुत बढ़िया लाइन जो है कमेंट की गई है कि अगर जीवन में कुछ करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपना लक्ष्य को निर्धारित करो, यानी कि अपना लक्ष्य बनाओ, अपना टारगेट बनाओ और उसको अचीव करने में अपनी जो है पूरी तरीके से यहाँ पर मेहनत करो। मुश्किल जरूर है मगर ठहरा नहीं हूँ, मंजिलें से मंजिलों से जरा कह दो अभी पहुंचा नहीं हूँ मैं, कदमों को बांध ना पाएगी मुसीबत की जंजीरें, रास्तों से जरा कह दो कि अभी भटका नहीं हूँ। यानी कि हम जो है हमारे जो एम हमने यहाँ पर तय किया है, जो हमने यहाँ पर लक्ष्य बनाया है, उसके लिए अगर हम निरंतर यहाँ पर प्रयास जारी रखेंगे तो एक ना एक दिन जो है हमें हमारा लक्ष्य, हमारी मंजिल यहाँ पर जरूर मिलेगी। धन्नालाल चौहान इनके द्वारा यहाँ पर राइट आंसर दिया गया है। साथ ही अमन वर्षा इन्होंने राइट आंसर दिया। नीलम विश्वकर्मा जी, जैसा कि डेली इनके द्वारा बढ़िया आंसर यहाँ पर दिया जाता है, दिया है nineteen double seven, nineteen eighty, nineteen ninety two, nineteen ninety three में जो है आपका लगता है। किस अनुच्छेद के तहत आपका राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है? तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत जो है आपका यहाँ पर लगाया जाता है। तो यह भी आपको यहाँ पर अच्छे से याद रखना है। जाहिद खान राइट आंसर दिया है इन्होंने, रितु ठाकुर इनके द्वारा राइट आंसर दिया गया और आशीराम जमरे इनके द्वारा भी बहुत बढ़िया आंसर यहाँ पर दिया गया। तो दोस्तों इसी प्रकार से डेली आंसर जो है आप यहाँ पर देती रहिए ताकि आपका mpgk का एक क्वेश्चन यहाँ पर डिटेल में तय हो जाए, ताकि अगर उससे अगर मेंस में भी आपके क्वेश्चन आते हैं एमपीपीएससी मेंस में तो वह भी आपका कवर हो जाए। और स्टेटिक तो आपका यहाँ पर इस प्रकार जो है बहुत सारा स्टेटिक जो है आपका इन्हीं क्वेश्चनों के माध्यम से यहाँ पर कवर होता है। चलिए दोस्तों आज का क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में कलचुरी शासकों की राजधानी कहाँ पर थी? चार ऑप्शन है सिहोरा, त्रिपुरी, भेड़ाघाट और गढ़ा। तो यह एमपी हिस्ट्री से संबंधित एक क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आपको यहाँ पर हमें कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों यह था हमारे आज के मध्य प्रदेश के Current Affairs के साथ साथ एमपी स्टैटिक जीके का भी सेशन। दोस्तों वीडियो कैसा लगा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।